क्वेश्चन है Assistive technology जो inclusive education में कौन सी यूज़ की जाती है, Assistive technology क्या होती है पहले ये समझ ले। असिस्टिव मीन असिस्ट कर रही है, हेल्प कर रही है, और ये टेक्नोलॉजी है, सॉफ्टवेयर है या हार्डवेयर है, और ये किसकी हेल्प कर रही है, जो बच्चे चार पांच तरह की प्रॉब्लम्स में हैं। मैं टाइप ऑफ कैटेगरी बच्चों की नहीं बता रहा, वो भी साथ में बोल देता हूँ। वैसे जिन बच्चों को रीडिंग की प्रॉब्लम है, रीडिंग की प्रॉब्लम किस किस तरह हो सकती है, रीडिंग की प्रॉब्लम विजुअली इम्पेयर्ड भी हो सकते हैं और डिसलेक्सिक जिनको न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है, किसी भी तरह से बच्चे को बेशक वो उसकी आईसाइट कम है या टोटल ब्लाइंड है या कोई और प्रॉब्लम के कारण रीडिंग की प्रॉब्लम है, तो वो रीड कर सके, इसके लिए कुछ डिवाइसेस होंगे, उनकी लिस्ट अभी देखेंगे। राइटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, अच्छा कि लिखने में प्रॉब्लम आ रही है, लिसनिंग में प्रॉब्लम आ रही है, सुनने में, स्पीकिंग में प्रॉब्लम आ रही है, तो ये सारे कैटेगरी क्या बन रही है एक वर्ड में अगर आपने बताना है। First of all assistive technology क्या है कि जो कम्युनिकेशन रिलेटेड प्रॉब्लम है और चार स्केल्स उसमें शामिल है। कम्युनिकेशन प्लस सी से ही है कैलकुलेटिव, कैलकुलेटिव प्रॉब्लम, जहाँ इसको आप मैथ्स, मैथ्स के साथ रिलेटेड प्रॉब्लम कह सकते हैं। तीसरी है मोटर, मोटर एक्टिविटी की प्रॉब्लम। तो ये तीन तरह के जो ज़्यादा इंटेंसिव बच्चे जिनकी ये प्रॉब्लम के कारण जिनकी लर्निंग इफेक्ट होती है, नेगेटिवली इफेक्ट होती है, वो पीयर ग्रुप से पीछे रह जाते हैं और उनको स्ट्रेस का सामना करना पड़ता है, उदासीनता का सामना करना पड़ता है और वो पार्टिसिपेशन अच्छी तरह से टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में नहीं कर पाते। वो पार्टिसिपेट कर सकें इसलिए ये Assistive technology है कि जिनको मोटर, कम्युनिकेशन और कैलकुलेटिव और मैथ रिलेटेड प्रॉब्लम है उनके लिए मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने कई तरह के डिवाइसेस इन्वेंट किए हैं। साथ साथ में उन वो काम क्या करते हैं और उनकी एग्जाम्पल क्या है, ये बात आप पढ़ेंगे। Assistive technology की डेफिनेशन देखनी है। अच्छा, हिंदी में भी साथ साथ में यहाँ से मुझे <clears throat> दिखाना पड़ेगा, ये रहा हिंदी में। तो ये समस्याएं हैं जिनको बच्चों को, और ये है आपकी ऐसे उपकरण है, सॉफ्टवेयर हैं जिनको विकलांग विकलांग एक तरह के नहीं है, जिसको दिव्यांग जो मैं पीछे बातें करके आया हूँ, व्यक्तियों की क्षमताओं, स्वतंत्रता और जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। मैंने सिर्फ बात की, ये यहाँ पर जाते हैं कि मान लीजिए ये लर्निंग डिसेबल्ड पर्सन है और ये ये वाला दूसरा पर्सन है येलो वाला यहाँ से, कि ये पर्सन कि एक तो लर्निंग डिस्टर्ब हो रही है, ओके, ये बात की है, और quality quality of life ultimate, okay, ये दो बातें की हैं कि उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को, इंडिपेंडेंस को, तीसरी बात, और लर्निंग एबिलिटीज़ को, उनको बढ़ाया जा सके। तो inclusive education, जिसको समावेशी शिक्षा कहते हैं, के संदर्भ में सहायक प्रौद्योगिकियों के उपयोग यह सुनिश्चित करते हैं, करने के लिए किया जाता है कि विकलांग छात्र शैक्षिक सामग्री तक पहुंच सकें, सीखने की गतिविधियों में भाग ले सकें, अपने गैर विकलांग साथियों के जो नॉर्मल हैं उनके साथ समान आधार पर जुड़ सकें। ये प्रौद्योगिकाएँ टेक्नोलॉजी छात्रों की क्षमताओं और सीखने के माहौल की मांगों के बीच अंतर को पटाती है और जिससे बाधाओं को दूर करने और शैक्षिक सफलताओं को प्राप्त करने में सक्षमता मिलती है। सिंपल है, उनकी हेल्प करनी है, हेल्प लर्निंग में, उनकी इंडिपेंडेंस में और उनकी लाइफ क्वालिटी और पीयर ग्रुप का वो साम साथ साथ चल सकें हैं, उसके लिए है। अब ये जो है कौन कौन सी हैं ये टेक्नोलॉजी टाइप्स क्या हैं इसकी, वो बातें करेंगे। स्क्रीन रीडर है, वैसे नाम से स्पष्ट हो जाएगा इंग्लिश। अब कौन सी है? फर्स्ट ऑफ ऑल है स्क्रीन रीडर। स्क्रीन रीडर से स्पष्ट है, अगर आपने इजी करना है तो आप अकेली एग्जाम्पल को कोट कर सकते हैं, नाम थोड़े से डिफ़िकल्ट होंगे, स्पेसिफिक मैंने दिए हैं। तो ये स्क्रीन मतलब देखना है तो नेचुरली है कि ये देखने मतलब विजुअली इम्पेयर्ड जो बच्चे होंगे उनके लिए सॉफ्टवेयर कंप्यूटर स्क्रीन पर टेक्स्ट को ज़ोर से पढ़ता है। अब जो कंप्यूटर है वो बोल रहा है, it means आप सुन सकते हो। अगर आपको दिखाई नहीं देता है ना लर्नर को, तो आप सुन सकते हो क्योंकि कंप्यूटर बोल के पढ़ देता है। तो जो लोग विजुअली इम्पेयर्ड हैं वो इसकी हेल्प ले सकते हैं। ये कुछ सॉफ्टवेयर हैं, यो सॉफ्टवेयर के नाम लिखने हैं तो आप N V D A non visual desktop access. Second है टेक्स्ट टू स्पीच, इसके नाम से ही क्लियर है कि टेक्स्ट से स्पीच की तरफ बनना, convert written text into spoken word. ये भी विजुअली इम्पेयर्ड और जिनको रीडिंग की प्रॉब्लम है। मैंने जो शुरू में पॉइंट्स आपको चार पांच बताए हैं वही रिपीट होने हैं कि ये जिन बच्चों को ये रीडिंग की, राइटिंग की, कैलकुलेशन की, लिसनिंग की, स्पीकिंग की, मोटर एक्टिविटी की प्रॉब्लम है, तो आपने पॉइंट के मुताबिक वो जो है एक्सप्लेन कर देना है। नेचुरल रीडर और रीड राइट, ये जो एग्जाम्पल है सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर जो जो एग्जिस्ट करते हैं। नेचुरल रीडर लिखित पाठ को बोले गए शब्दों में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट है वाक पहचान।
इंग्लिश में है third speech recognition, translate spoken language into text benefiting individual with mobility impairment, dyslexia, mobility movement की जिनको प्रॉब्लम है। uh, हिंदी में एग्जाम्पल है dragon naturally speaking, Google speech to text. आप बोलते हो जैसे गूगल पर तो ये आपने किया होगा, आप बोलते हो इस माइक में और ये जो है टेक्स्ट यहाँ पर पब्लिश हो जाती है, टाइप हो जाती है। ऐसा सॉफ्टवेयर है ये। ब्रेल, ब्रेल जब आता है तो ब्लाइंड पर्सन जो टोटल हैं उनकी, उनकी जो ब्रेल क्या होती है, यहाँ पर उनके सिक्स डॉट्स होते हैं। चलो आगे चल के बताता हूँ। सिक्स डॉट है, उसके, उसको टच करके वो अपनी लैंग्वेज जो मीनिंग कम्युनिकेशन किया जाता है वो समझते हैं या लिखते हैं। ब्रेल क्या करती है, ब्रेल डिस्प्ले क्या करता है, convert digital text into braille for blind individual, इतनी बात है। ये रिफ्रेशेबल ब्रेल डिस्प्लेज, ये सॉफ्टवेयर जो एग्जिस्ट करता है। अच्छा, इसको दूसरा नाम ब्रेल टर्मिनल भी बोलते हैं, इसका तीसरा नाम ब्रेल रीडर भी बोलते हैं। हाँ, आपको अगर ब्रेल रीडर आसान लगता है वो आप याद कर सकते हो। ये क्या है समझ लेना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो ब्लाइंड पर्सन के लिए है और वो डिजिटल इंफॉर्मेशन को टच वाली, टच में कन्वर्ट कर देता है और टच जहाँ पर फिंगर वो ब्लाइंड पर्सन रखता है तो उसे पता चल जाता है कि वहाँ पर डिजिटल रूप में कंप्यूटर पर क्या इंफॉर्मेशन पड़ी है। ये convert digital text into braille character, इतनी बात है, ये याद रखनी है। इसकी एग्जाम्पल देखनी है, यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो ऑलरेडी कंप्यूटर पर जहाँ स्क्रीन पर है और वो उसके जो सिग्नल है यहाँ पर कन्वर्ट हो जाते हैं। यहाँ पर टच जब वो करते हैं ये फिंगर से, उन्हें पता चल जाता है कि स्क्रीन पर क्या लिखा हुआ है। तो ये ब्लाइंड पर्सन के लिए है। अल्टरनेटिव कीबोर्ड, ये नहीं याद रहता तो इतना याद रख लीजिए, बिग कीज़ के जो एनलार्ज हैं, साइज़ में बड़ी हैं, मोटर एक्टिविटी या मोटर डिसेबिलिटी जिनको है तो वो फाइन मोटर स्किल्स उनकी पुअर होती हैं, वो फिंगर को कहीं टच करते हैं कहीं और टच हो जाती है, तो वो थोड़ा साइज़ में बड़े ऐसे ये देख सकते हैं। और डिफरेंट डिज़ाइन के है, ये देखिए कलर में है, कलर हेल्प कर रहा है और साइज़ इनका हमारे वाले नॉर्मल वाले साइज़ से काफ़ी बड़ा है। तो ये है हिंदी में भी यहाँ पर वैकल्पिक कीबोर्ड, बड़ा कीबोर्ड।
नेक्स्ट है शब्द भविष्यवाणी सॉफ्टवेयर। ये बहुत इजी है हमारे लिए समझना। आपने कंप्यूटर पर टाइप जब करते हो, पी एच आप लिखते हो मान लीजिए, है ना, तो वो प्रेडिक्टर है एक word prediction software. P H आपने लिखा तो उसके सामने जो आ, उस वो जो सॉफ्टवेयर है वो जल्दी से बता देता है कि आप पी से आप जो टेक्स्ट लिख रहे हो उसके संदर्भ में कौन-कौन से शब्द आपको चाहिए। जैसे पी एच लिखा था, फ़ोन आ गया, है ना, फ़ोन एंड आ गया, फ़ोन नंबर आ गया, फ़ोन टू आ गया। तो आपने चूज़ किया कि मेरे कंटेक्स्ट में ये पांच ऑप्शन उसने दी, प्रेडिक्ट किया और उनमें से कौन सी करेक्ट है। ये हम मोबाइल पर भी करते हैं, तो ये भी असिस्ट करती है जिनको लैंग्वेज की प्रॉब्लम है, कॉन्टेक्स्ट में लैंग्वेज जो बेटर लिख नहीं सकते, जहाँ समझ नहीं सकते, उनके लिए है। Also known as predictive text auto complete भी इसको कहते हैं। को राइटर वर्ड क्यू जो एग्जिस्ट करते हैं, ये टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट करती है, उसकी एग्जांपल है। Argumentative and alternative communication devices, ये डिफ़िकल्ट लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये किन बच्चों को जो स्पीच इम्पेयरमेंट, देखा वो कैटेगरी एक आएगी जो स्पीच इम्पेयरमेंट यहाँ पर है, उनको प्रॉब्लम आती है। नेचुरली स्पीच इम्पेयरमेंट है तो उनको सिंबल्स, पिक्चर्स और सिंथेसाइज स्पीच जो है ऐसी फॉर्म में प्रोवाइड की जाती है और वो जो है यूज़र can select symbols और picture representing word, phrase, sentencing to construct message. जो मैसेज उसने लिखना है, डिजिटल टेक्नोलॉजी से किसी से भी कम्युनिकेट करना है, बताना है, वो इन इमेजेस को देख के वहाँ पर टच करेगा और उसका मैसेज जो है लगभग क्लियर हो जाएगा। तो इसके जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी है वो प्रोलॉग टू टू गो और टोबी डायनावोक्स। <laughs> अगर डिफ़िकल्ट है तो ये याद मत करें। ये एग्जाम्पल हैं, देख सकते हो यहाँ पर पिक्चर भी हैं और ये वर्ड्स भी लिखे हुए हैं और इसको टच किया जाएगा, आपका मैसेज जो है कम्युनिकेट हो जाएगा। स्पीच इम्पेयरमेंट वाले बच्चों के लिए है। हिंदी में भी ये देख सकते हैं, अल्टरनेटिव बोलने में अक्षम व्यक्तियों को प्रतीकों, चिन्हों और है ना भाषण की उपयोगिता करके वह संवाद करने में मदद करता है। नेक्स्ट है अवधारत सॉफ्टवेयर, इंग्लिश में है मैग्नीफिकेशन सॉफ्टवेयर। मैग्नीफिकेशन कुछ नहीं है, आ, हम जूम करते हैं किसी चीज़ को, ऐसे लार्ज कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसको ऐसे लार्ज कर रहा हूँ, ऐसे है ये, मतलब मैग्नीफायर हो गया, बड़ा दिखाई देने लगा। तो ऐसे जूम टेक्स्ट है, देखिए आ भी गया, मैग्नीफायर है। पहले जो ब्लाइंड या कम, जिनकी दृष्टि कम होती थी, वो एक लेंस होता था, उसको ऐसे सामने रख के, है ना, तो वो बड़ा दिखाई देता था, वही बात है ये। तो ये सॉफ्टवेयर हैं जो भी डिस्प्ले हो रहा है वो बड़ा दिखाई देगा। आपके फ़ोन पर भी ये होता है, ऑप्शन होता है। अडेप्टिव लर्निंग सॉफ्टवेयर, हिंदी में साथ बताना ज़रूरी है। ये हो गया अवधारणा वाला और अनुकूली सॉफ्टवेयर। यहाँ पर ये पर्सनलाइज्ड लर्निंग प्लेटफॉर्म है, adjusting content based on individual need. ये बहुत बहुत अच्छी है। खान एकेडमी और ड्रीम बॉक्स ये कंपनीज़ हैं जो ऐसे सॉफ्टवेयर इंडिविजुअल की नीड के बेस पर ज़रूरत के अनुसार सॉफ्टवेयर डेवलप करती हैं। ये मैथ के लिए है ड्रीम बॉक्स, मैथ की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए dream box use adaptive technology tailor math lesson to each students individual learning need and ability. The most क्या इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा कि इसने देखना है कि बच्चा जो काम कर रहा है, मैथ के सॉल्व कर रहा है सम, तो वो पीछे जा रहा है तो उसने इजी वाले डिस्प्ले करने हैं। कोई बच्चा बहुत डिफ़िकल्ट सॉल्व कर रहा है, उसने अधिक डिफ़िकल्टी लेवल वाले जो सम्स होंगे वो उस उस पर डिस्प्ले कर देने हैं। तो that is why this is very important according to individual differences हैं। ये है इलेक्ट्रॉनिक मैथ वर्कशीट। इसके बाद से ही क्लियर है कि तो मैथ की एक्सरसाइज करने के लिए ऑडियो फीडबैक आपको साथ साथ में दी जाती है और टेक्स्ट जो है बड़ी लार्ज करके, बड़ी करके, अगर आपको देखने की रीडिंग की प्रॉब्लम है उसके लिए, अगर देखने की प्रॉब्लम है तो ऑडियो फीडबैक आपको मिलती है कि आपने यहाँ पर सम ये गलत कर दिया है, उसका कारण ये है, तो फीडबैक साथ साथ में मिल, मिलती है। असेसिबल ई बुक्स हिंदी में साथ करना है, ये हो गया। और इलेक्ट्रॉनिक गणित वर्कशीट हो गया। सुलभ ई पुस्तकें, ई पुस्तकें में के आपको आपके जो कंप्यूटर पर हैं वो बुक है, लेकिन उसके फीचर एडजस्ट किए जा सकते हैं जैसे बच्चे की डिसेबिलिटी है, नॉर्मल बच्चों के लिए नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम आती है। एग्जाम्पल है बुक शेयर है, ऑनलाइन लाइब्रेरी है जो स्पेसिफिकली डिज़ाइन की है इंडिविजुअल के लिए, प्रिंट डिसेबिलिटी के लिए, विजुअली इम्पेयर्ड के लिए, लर्निंग डिसेबिलिटी वाले बच्चों के लिए, फिजिकल डिसेबिलिटी वाले बच्चों के लिए। तो इस लाइब्रेरी में लार्ज कलेक्शन है डिजिटल बुक्स की और टेक्स्ट बुक की, नॉवल की, एजुकेशनल मटेरियल की, जो डिसेबल्ड बच्चे हैं जो इजीली इजीली उनको पढ़ सकते हैं, वो इजीली उन तक पहुंच सकते हैं और समझ सकते हैं। नेक्स्ट है इंटरेक्टिव वाइट बोर्ड। ये कुछ नहीं है, ये इंटरेक्टिव वाइट बोर्ड यही है। इसके साथ हम कम्युनिकेशन भी कर सकते हैं, बड़ा छोटा मूवी पिक्चर सब कुछ इस पर यूज़ होता है। तो आ, सारे मेरे ख्याल में यूट्यूब वाले इसको यूज़ करते हैं, इसकी एग्जांपल आप दे सकते हो। आ, हिंदी में साथ में चलते हैं, इंटरेक्टिव वाइट बोर्ड इसी को बोलते हैं। बंद, आ, हिंदी में नहीं इंग्लिश में पढ़ता हूँ भाई। <laughs> क्लोज्ड Captioning and subtitling YouTube की इसकी बेस्ट एग्जांपल है, जो आप डायलॉग बोलते हो वो टेक्स्ट रूप में प्रेजेंट हो जाता है, टाइप हो जाता है और उससे रिलेटेड जो कंटेंट है वो डिस्प्ले हो जाता है, आप उसमें से सही कंटेंट चूज़ कर लेते हो। ऐसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हेल्प करती है आ, किसी भी लैंग्वेज या पिक्चर रिलेटेड जो आप काम कर रहे हो उसको चूज़ डिस्प्ले करेगी, आपने चूज़ कर लेना है। वॉइस आउटपुट डिवाइस, तो टाइटल पढ़ना है वॉइस आउटपुट डिवाइस। नेचुरली ये है कि स्पीकिंग डिसऑर्डर या प्रॉब्लम जिनको है वो बच्चों की कैटेगरी आप बचा बता सकते हो। स्पीच इम्पेयरमेंट वाले, ऑटिज़म वाले हैं जो कम्युनिकेशन नहीं कर पा, पाते, लैंग्वेज इम्पेयरमेंट्स वाले, सेरिब्रल पाल्सी वाले, मूवमेंट की जिनको प्रॉब्लम होती है, मोटर एक्टिविटी की, तो इनके लिए ये जो है वॉइस आउटपुट डिवाइस हेल्प करता है। एग्जाम्पल है टाक रॉकेट गो। तो ये ऐप है, ऐप में टेक्स्ट टू स्पीच टेक्नोलॉजी है ना, टाइप किया हुआ है वो स्पीच में कन्वर्ट कर देता है। बेसिकली ये जो पहले भी ऐसे सॉफ्टवेयर आ रहे हैं उन उनके साथ आप मैचिंग करके इनको समझ सकते हो। Mind mapping software, mind mapping क्या है, कोई कंसेप्ट आपने समझना है, ये एग्जांपल है उसकी, कोई कंसेप्ट समझना है आप उसको डिज़ाइन करने के लिए उसमें सेंटर में जैसे कंसेप्ट लिख लेते हो, इसकी ये रिलेटेड फैक्टर है, दूसरा फैक्टर है, तीसरा फैक्टर है, इसके सब फैक्टर ये हैं, ये आपस में रिलेटेड है, आप एरो बनाते हो, है ना, डायरेक्शन दे, देते हो। तो ये बनाने के लिए विजुअली जो आइडिया को रिप्रेजेंट अपने को करने के लिए ये सॉफ्टवेयर हेल्प करता है लर्निंग डिसेबल्ड पर्सन की अपने थॉट्स, आइडिया, इंफॉर्मेशन जो है स्ट्रक्चर और इंटरकनेक्टेड रूप में आप पेश कर सकते हो। एग्जाम्पल एक्स माइंड की है। नेक्स्ट है audio note taking apps. Example दो सॉफ्टवेयर की यहाँ दी गई है, नोटेबिलिटी और एवर नोट। ये आप दिए गए लेक्चर को रिकॉर्ड कर लेता है एनोटेशन फीचर के, आप साथ साथ में लिख भी सकते हो। सिंपली कोई लेक्चर दे रहा है, साथ साथ में उसकी ऑडियो भी रिकॉर्डिंग हो रही है और आपकी जो हैंड राइटिंग लिखा भी साथ साथ में जा रहा है। एवरनोट है वो टेक्स्ट को, नोट को स्टोर भी करता है, इमेजेस की ऑडियो रिकॉर्डिंग और डॉक्यूमेंट की centralised digital work space create करके उनको रिकॉर्ड रखता है। भैया हिंदी में भी देख लें, ये बंद कैप्टिएशन पैक्टिएशन हो गया था, वॉइस आउटपुट डिवाइस ये हो गया था, और साथ में ये आ गया पंद्रहवां माइंड मैपिंग सॉफ्टवेयर ये हो गया था, ऑडियो नोट लेने वाले ऐप्स ये हो गया था।
अनुकूली पठन ऐप्स, ये रहा हमारा मोबाइल ऐप है जो adjustable feature with reading difficulty, और ये इसका इसने काम क्या करना है, high quality text to speech technology है, कन्वर्ट करती है, ये पीछे बातें करके आए हैं। वॉइस ड्रीम रीडर इसकी एग्जांपल दे सकते हो, लर्निंग एले इसकी एग्जांपल दे सकते हो। हिंदी में है ये आप खुद ही रीड कर लीजिए, इतना ज़्यादा लिखा नहीं जाएगा। अभ्यासी वास्तविकता इंग्लिश में है लर्निंग एले, ये रहा। ओके, नहीं ये पिछले की एग्जांपल है। ये वर्चुअल रियलिटी, ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है वर्चुअल रियलिटी के आप डिसेबल्ड लर्नर को कहीं विजिट पर नहीं ले जा सकते, तो ये ऐसी ऐप है जिसके साथ आप वर्चुअल रियलिटी में, कंप्यूटराइज्ड रियलिटी में उसको ले जा सकते हो। फॉर एग्जांपल आप किसी ट्रिप पर ले जाना चाहते हो, है ना, तो आप उस लोकेशन को ऑन करोगे, किसी भी वर्ल्ड की लोकेशन को, जैसे गूगल मैप पर होता है, तो आप वहाँ पहुँच जाते हो, उसको बड़ा करते हो, आप सारा उसको देख सकते हो, आपको लगेगा ये रियलिटी है। तो ये एक ऐसी ऐप है। Using V R headsets and mobile, आपको हेडसेट, आप वो डूम में गए होंगे, ये साइंस सिटी में गए होंगे, तो उसको याद कर कीजिए, आपको पूरी जैसे रियलिटी लगती है, असली नकली में असली लगता है। तो ये हेडसेट है, मोबाइल डिवाइस है, student can explore 360 degree panoramic image and video of famous landmark, historical sites, natural wonders and cultural destination. आपने कोई लेक देखनी है, उसको क्लिक किया, बड़ा किया, उसकी जो भी रियलिटी है आपके, है ना, सामने आ जाएगी। कोई हिस्टोरिकल प्लेस देखना है, साइट देखनी है, उसको क्लिक करोगे स्पेसिफिक को, वो सामने आ जाएगी। तो ये वेरी इंटरेस्टिंग। दूसरी एग्जांपल है Oculus V R for good. दो दो एग्जांपल साथ में दी है, एक याद रहती हो तो काफ़ी है आपकी। आ, हिंदी में भी साथ यहाँ देख लीजिए, ये वास्तविक वाला ये पॉइंट आप यहाँ से नोट कर लीजिए, 360 वाला ये हो गया। शैक्षिक गेमिंग सॉफ्टवेयर, तो गेमिंग जो एंटरटेनमेंट के लिए होती है उसी को ही एजुकेशनल गेमिंग में कन्वर्ट किया गया है। एग्जाम्पल उसकी है Minecraft education edition, educational version of popular sandbox, sandbox video game है, उसको एजुकेशनल जो है वीडियो में कन्वर्ट किया गया है। एक creativity, exploration, problem solving skill इससे डेवलप होती है। Dragon box series of educational math games, ये एग्जांपल आप दूसरी दे सकते हो। कोलैबोरेटिव लर्निंग प्लेटफॉर्म, हिंदी में भी साथ में देख लें, ये हो गया है, ये हो गया सहायक सहयोगात्मक शिक्षण मंच। इंग्लिश में वापस चलते हैं। ऑनलाइन मतलब कोऑपरेटिव जहाँ वर्ड आता है it means कि आप दो या दो से ज़्यादा जाने, एक यहाँ है, एक दूर बैठा यहाँ है है ना? तो जैसे हम वैसे कोविड के बाद ये करते ही हैं तो आपस में ये इंटरेक्ट होके टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में शामिल हो सकते हैं। ऐसी बात है इसमें। इसकी एग्जाम्पल बड़ी हैं। <laughs> Google workspace for education, Gmail, Google Drive, Google Docs, Sheets, slides, Google Classroom, Google Meet, Google Calendar है, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी कंट्रोल। तो ये गूगल मीट और इसकी एग्जांपल आप आराम से दे सकते हो गूगल क्लासरूम की। माइक्रोसॉफ्ट टीम्स है, ये गूगल के नहीं है, अलग से हैं। Alternate format material, text book और रिसोर्स अवेलेबल हैं ऑडियो में, ब्रेल में, लार्ज प्रिंट में, है ना, वो अवेलेबल हैं। ऑडियो बुक्स है, ब्रेल टेक्स्ट बुक है, इसकी एग्जांपल दे सकते हो। डिक्टेशन सॉफ्टवेयर एग्जांपल है एप्पल डिक्टेशन। तो सेम है, पीछे ही बात हो चुकी है, कन्वर्ट करते हैं जो आप बोलते हो स्पोकन वर्ड्स को टेक्स्ट में, है ना। जिनको मोटर और लिखने की प्रॉब्लम है उनके लिए ये हेल्प करते हैं। टॉकिंग कैलकुलेटर, ये इजी है मेरे ख्याल में। कैलकुलेटर जो बोलेगा साथ में बोल बोल के आपको बताएगा। जैसे आप वैसे वहाँ पर वो करते हो ना अपने जब पेट्रोल पंप पर <laughs> जहाँ गूगल पे करते हो तो वो बोल के बता देता है भी इतने पैसे रिसीव हुए। तो ऐसे ही कैलकुलेशन यहाँ पर Orion T L eighty four plus, हाँ, allowing blind blind and visually impaired user to assess the calculator function through speech output. साथ में बात वो करेगा, बोल बोल के बताएगा। हिंदी में भी कर लें भैया, हिंदी वाले गुस्से ना हो जाएं। ये जीमेल वीमेल हो गया सारा कुछ, और इसके बाद एक गूगल मीट भी हो गया। वैकल्पिक प्रारूप सामग्री बड़े साइज़ वाली है ना जो बात की थी अभी। डिक्टेशन सॉफ्टवेयर बोलते हैं, लिखता जाता है। और बात करें कैलकुलेटर, ये अभी बात की है। और संवेदी उपकरण, संवेदी उपकरण कौन से हैं इंग्लिश में एक बार देख लेते हैं। यहाँ जाके, यहाँ सेंसरी टूल्स, डिवाइसेस, ऐप्स हैं सेंसरी पर एड। सेंसरी प्रॉब्लम जिन बच्चों को है देखने की, ये बातें वो हो चुकी हैं, लेकिन इसमें आप सिर्फ ये बता सकते हो ऑटिज़म वाले या बच्चे हैं, sensory processing, senses, five senses है ना, देखना, सुनना, सूंघना, स्मेल करना और टेस्ट करना और स्किन की, ये वाली ऑटिज़म की है। Anxiety, attention deficit hyper active disorder, ऐसी कंडीशंस के लिए बच्चों के लिए ये हेल्पफुल है। कस्टमाइजेबल एसेसिबल सेटिंग, सिंपल है, फॉन्ट साइज एडजस्ट कर सकते हैं, आप बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो, जूम जैसे हम जूम में करते हैं। आई गेज सिस्टम, हिंदी वाले ये भी देख लो भी, ये आपके अनुकूलन योग अभियोगता सेटिंग हो गई, और नेत्र दृष्टि प्रणाली हो गई, और स्विच ए, एक्सेस टेक्नोलॉजी ये रही। और ये अब आ गए हैं eye gaze system, physical disabled के लिए है आई गेजिंग सिस्टम। एग्जाम्पल देनी है ये दे सकते हो, I tech T M five mini, ये याद नहीं वैसे रहेंगे। नेक्स्ट है स्विच असेस टेक्नोलॉजी, जिन बच्चों को मोटर मूवमेंट की प्रॉब्लम है उनके लिए यूज़फुल है। अगर रिपीट हो रहा है यहाँ तक आप बंद, हाँ साइन लैंग्वेज रिकग्निशन ये ज़्यादा ज़रूरी है। ये सबसे जो पिछली बातें करके आए हैं उससे सबसे यूनिक है। जो बच्चे बो, बोल या सुन नहीं सकते वो साइन लैंग्वेज फिंगर को पोजीशन को ऐसे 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 करके यूज़ करते हैं ना, तो वो इशारे जो करते हैं आप कंप्यूटर स्क्रीन के आगे करते हो तो वो इशारों को वो लैंग्वेज स्पोकन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करते हैं। आप इशारे कर रहे हो, technology that translate sign language into spoken और रिटन लैंग्वेज, जहाँ वो टाइप कर देंगे। Facilitating communication for individual who are deaf and hard of hearing, जिनको सुनाई नहीं देता, साइन लैंग्वेज वो यूज़ करते हैं ना। uh, ये एग्जांपल है। फॉर एग्जांपल इन्होंने ऐसे ऐसे किया और ये इमेज यहाँ बन गई और ये यहाँ टाइप हो गया, हाँ, जहाँ फिर बोल के सामने आ गया। यहाँ पर स्पीक के लिए है साइन टू स्पीक, ये स्पीच टू टेक्स्ट है, तो ये कन्वर्ट करता है, लिखा है प्यार का संदेश है यहाँ पर लिखा है। नेक्स्ट है बस लास्ट में ही हम एनवायरमेंटल कंट्रोल सिस्टम, ये भी पिछले से डिफरेंट है। Amazon Echo with smart home integration allow user to interact device using voice command, enabling hands free operation and convenient access to information, entertainment and smart. आपने uh, वो एप्पल पर देखा होगा, हाय शेरी मेरे लिए ये कर दो, मेरे लिए ये गाना ढूंढ दो, मेरे लिए ये कर दो, वैसे है ये सब कुछ। आप होम घर में हो, घर में वो ऑपरेटर्स पड़ा है, आप कहीं भी हो, आपने बोलकर कहा कि ये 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 कर दो, मुझे ये गाना ढूंढ दो, मेरे लिए ये है ना, <laughs> कंप्यूटर से सर्च कर दो, तो वो सॉफ्टवेयर कर देता है। सिंपल इतनी बात है। पर्सनल एफएम सिस्टम, तो जो हियरिंग इम्पेयर्ड वाले लर्नर हैं उनको हेल्प करने के लिए कि सुनाई दे सके जो बात हो रही है, लिसनिंग की यहाँ पर हेल्प हो रही है। तो ये डिवाइस भी है एक listening device design to improve speech understanding and communication of individual with hearing loss. Naturally वो आवाज़ को बढ़ा देता है, उसके कानों में जो आवाज़ पड़ रही है हमें जिस जिसको ऊंची हमें सुनाना पड़ता है, तो ये टेक्नोलॉजी हेल्प कर देती है। हिंदी में भी आप देख लो कि पॉइंट जो रह गए हैं, संकेतक भाषा पहचान, अभी साइन लैंग्वेज की बात की है वही है। पर्यावरण नियंत्रण, हे शरी मुझे मेरे लिए ये कर दो। और लास्ट में है व्यक्तिगत एफएम सिस्टम, हियरिंग जो जिनको सुनने की प्रॉब्लम है। तो ये टेक्नोलॉजी से नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि कैसे ये टेक्नोलॉजी हेल्प करती है इंक्लूजन को बढ़ाने के लिए, ये क्वेश्चन आ सकता है। How this technology help to increase participation of learning disabled person in classroom. अगली वीडियो में करते हैं। Thank you.